नमस्कार, जय श्री कृष्णा। योगा अभ्यास की कड़ी में आज हम चक्रा हीलिंग से रिलेटेड जानकारी को देखेंगे। चक्रा हीलिंग में जो सबसे पहले हम बात करेंगे, मूलाधार चक्र की बात करेंगे। मूलाधार चक्र हमारे गुदा मार्ग में स्थित होता है। गुदा मार्ग में स्थिति के कारण वहाँ पे हम लोग जिस कलर का आभास करेंगे या जिस कलर का वहाँ वर्णन किया गया है, वो लाल रंग का वर्णन किया गया है। तथा मूलाधार चक्र का जो बीज मंत्र है, जिसके द्वारा हम मूलाधार चक्र को एक्टिवेट कर सकते हैं, वो है लम। अब जिस तरीके से हम चक्रा हीलिंग को अगर योगा अभ्यास से जोड़ें तो चक्रा हीलिंग में हम मूलाधार चक्र को एक्टिवेट करने के लिए मलासन का प्रयास करेंगे। मलासन किस तरीके से किया जाता है, आइए आप मेरे साथ देखिए और साथ में करिए। मलासन करने के लिए सबसे पहले आप अपने दोनों हाथों को पीछे रखेंगे सपोर्ट के लिए और धीरे से अपने दोनों पैरों को खोलेंगे और आप अपने दोनों हाथों से लिफ्ट करके ऊपर की ओर उठेंगे। अब आप अपने दोनों घुटनों में हल्का सा गैप देंगे, पुश करेंगे, आपकी दोनों कोहनियाँ आपके घुटनों के बीच में आ जाए और आप नमस्कार मुद्रा में आ जाएंगे। अब आप महसूस करेंगे आपके थाइस पे हल्का सा प्रेशर, आपके हिप्स पे हल्के से प्रेशर को महसूस करेंगे और आप महसूस करेंगे कि आपका गुदा मार्ग स्क्वीज एंड रिलीज, आपका गुदा मार्ग ओपन हुआ है एंड आपने उसको स्क्वीज किया एंड आपने उसको रिलीज किया। अब आप इसी स्थिति में एक बार आंख बंद करके लाल कलर को देखने का अनुभव करेंगे। श्वास भरें, रेड कलर को महसूस करें, आपका पूरा ध्यान गुदा मार्ग पे। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका बीज मंत्र लम होता है, हम उसी का उच्चारण इस मलासन की स्थिति में करेंगे। लम। आपका पूरा ध्यान गुदा मार्ग पे। धीरे से आप अपनी आंखें खोलेंगे। अब आप महसूस करेंगे आपके मूलाधार को एक्टिवेट करने के लिए हमने जिस बीज मंत्र का अभ्यास किया उसके द्वारा गुदा मार्ग में एक संकुचन पैदा होता है, एक वाइब्रेशन पैदा होता है, उसकी वजह से उस चक्र को एक्टिवेट करने में हमें आसानी होती है। अब हम सम स्थिति में आएंगे, अपने दोनों हाथों को पीछे ले जाएंगे, सपोर्ट देंगे और धीरे से अपने हिप को डाउन करेंगे, अपने दोनों पैरों को फोल्ड करेंगे और सम स्थिति में आ जाएंगे।
अब ये आसन किन किन के लिए फ़ायदेमंद है वो मैं आपको बताना चाहूँगी। जिन लोगों को पाइल्स की प्रॉब्लम है उनके लिए ये आसन रामबाण है और इस चक्रा को एक्टिवेट करने से हम उस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं। अब ये हम किनको नहीं करवा सकते, जिनको घुटनों की समस्या है वो इस मलासन को ना करें। सिंपल गुदा मार्ग को इस स्थिति में बैठ के स्क्वीज करें एंड रिलीज़ करें। इससे भी हम मूलाधार चक्र को एक्टिवेट कर सकते हैं। और जिनको हृदय रोग संबंधी प्रॉब्लम हो या स्लिप डिस्क का प्रॉब्लम हो वो भी इस आसन को, मलासन को ना करें। वो सिंपल अपने एनस पार्ट को स्क्वीज करें एंड रिलीज़ करें। तो अब आप सभी इसका अभ्यास करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।